नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका यूटूब चैनल रूपर की रोसोई में आज हमने त्यार करी मिल्क पॉडर से बर्फी आपको एरेसी पे अच्छी लगेगी साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करी अगर आप नए है मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को सब् पाउडर त्यार करेंगे आदा कप लिया हमने दूद दो चमच घी और दो चमच कोको पाउडर अब जो दूद है हम उसको उबालेंगे जब तक दूद गरम हो रहा है हमने जिस परतन में घर्फी जमानी उसे हम दीज कर लेंगे अच्छी तरी घी से फ्लेम को एकदम लोड रखते हुए हम मिल्क पाउडर डालेंगे और इसे हिलाएंगे जिस इसमें कोई भी लंस ना आए बचावा मिल्क पॉडर भी हम इसमें डाल देंगे वह इसे लगाता हिलाते रहेंगे कोई एकदम लो रखते हुए हम लगाता हिलाते हुए से पता रहें देखें अब हम इसमें डालेंगे चेनी इसे भी मिक्स खटते रहेंगे फ्लेम को लोई रखना है चीनी हमने डाल दिये और इसे हिला रहें फ्लेम को एकदम लोई रखना है वनना है चिपक जाएगा नीचे कड़ाई में इसमें एक भी लंग्स ना लेंगे आप इसे कंटीनिव से लएए यह देखें अब इसमें हम गी जो हमने दिया था वह इसमें डाल देगे और गी को भी अच्छे तरे इसमें मिक्स कर लेंगे इसे लगाता हिला भी रहें धीरे धीरे पैन छोड़ने लगेगा और एक जोगी खटा होने लगेगा अब इसे जमाएंगे इसमें से दो पार्ट करेंगे हम इसके गेस को हम बंद कर देंगे इससे हमें गरमी सेट करना है पर नहीं बहुत जल्दी जम जाता है इस तरह से हम इसे गरमा गरमी सेट करेंगे अब इसमें एक दो चमच हम दू टालेंगे और जो हमारा कोको पाउडर था उसे डालके अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे यह चमच टालके हमने कोको पाउडर भी मिक्स कराई और इससे भी हम सेट कर देंगे अचिदी कोको पाउडर की लेयर भी हमने सेट कर दीए इस पर हमने घी का हाथ लगा के सेट करा है बहुत जल्दी यह जमने रखता है इस इस प्रोसेस को आपको बहुत जल्दे जल्दे करना पड़ेगा अब इसे हम दो गुंटे के लिए छोड़ देंगे सेट होने के लिए यह देखिए हमारी बर्फी अच्छी तरह सेट हो गई अब हम इसके पीस काटते है और इसके चोकोर चोकोर पीस काटते है सारी बर्फी हमारी तयार हो चुकी और यह बहुत जल्दी बन जाती बर्फी राखी स्पेशल स्वीट से आप इसी राखी पर ज़रोर ट्राए करिए